मैं हर दिन सुबह 84,600 रुपीज़ आपके अकाउंट में डालता हूँ। बढ़िया सा दिन। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब लोग बढ़िया हैं। एक और बढ़िया सी दिन में आप सभी का स्वागत है। नेचर के बीच में टेक्नोलॉजी या टेक्नोलॉजी के बीच में नेचर है। मैं आपको हर दिन सुबह 84,600 रुपीज़ आपके अकाउंट में डालता हूँ। रात तक वो आपके पास रहेगी और रात को वो ज़ीरो हो जाएगी। फिर अगले दिन मैं 84,600 रुपीज़ आपके अकाउंट में डालता हूँ। तो आप क्या करोगे? तो आप इसका क्या करोगे? बचा के रखोगे, कुछ नहीं करोगे या फिर खर्च करोगे? ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। उसके एंटिसिपेशन में ही, इमेजिन करके ही आपके डोपामाइन सेक्रेट हो गए हैं अभी। लेकिन उससे भी कीमती चीज़ जो आपके पास ऑलरेडी है उसके बारे में हम आज बात करेंगे। आपके पास 84,600 मिनट्स हैं। अगर एक मिनट आपका एक रुपए के बराबर है, एक रुपए के बराबर तो हो ही सकता है एक मिनट, तो आपके पास 84,600 मिनट्स हैं। तो आप उसका बेहतरीन तरीके से कैसे यूज़ करोगे ये डिसाइड करता है कि आपकी Pruductivity कितनी है। Pruductivity यानी समय का सही इस्तेमाल होता है। इससे पहले एक शायरी हो जाए। टाइम के बारे में एक बेहतरीन शायरी है, वक्त बर्बाद मत करो ये तय करने में कि क्या करना है। वक्त बर्बाद मत करो ये तय करने में कि क्या करना है, वरना समय यह तय करेगा कि तुम्हारा क्या करना है। तो इस हफ्ते हमने जो है हर दिन काफ़ी सीरियस टॉपिक्स आज डिस्कस किए हैं। तो आज का भी काफ़ी सीरियस टॉपिक है, आज बहुत सीरियस है। तो आपके वक्त का अगर बेहतरीन इस्तेमाल करना है तो सुबह आराम से उठना है, क्योंकि सुबह आप जल्दी उठोगे, पाँच साढ़े पाँच बजे आप उठोगे तो आपको बहुत वक्त मिलेगा। ऐसी सुंदर जगहों पे आप वर्कआउट करने चले जाओगे या फिर जिम चले जाओगे तो आपका काफ़ी वक्त जो है वो बर्बाद हो सकता है। तो सुबह आराम से उठना है, उठते ही मोबाइल हाथ में लेनी है।
बहुत ज़रूरी जो चीज़ होता है, टूल होता है हमारा Pruductivity के लिए, वो है मोबाइल फ़ोन। और मोबाइल फ़ोन को लेते ही पहला स्टेप जो आपको करना है, रील्स में जाना है। आपके पास बहुत ही बढ़िया ऑप्शंस हैं, इंस्टाग्राम रील्स हैं, फेसबुक रील्स हैं, यूट्यूब के रील्स हैं। आपको सर्च करने की भी ज़रूरत नहीं है, अपने आप वो डूम स्क्रोलिंग होते रहता है। बहुत ही बढ़िया आपको प्रोडक्टिव कंटेंट जो है वहाँ पे आपको मिल सकता है। अगर हो सके तो टॉयलेट में भी आप फ़ोन लेके जाइए, क्योंकि आपका समय का जो है बेहतरीन इस्तेमाल वहाँ पे भी आप कर सकते हो। इसके अलावा मोबाइल में काफ़ी सारे आपको Pruductivity के टूल्स हैं, जैसे कि ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, काफ़ी सारे आपको बहुत ही अच्छे प्रोडक्टिव रियलिटी शोज़ हैं या फिर काफ़ी सारे मूवीज़ हैं, बहुत ही आपको एडिक्टिव जो मूवीज़ हैं वो आपको मिल जाती हैं, तो आपकी Pruductivity जो है बहुत बढ़ने के चांसेस हैं इससे। इसके अलावा गेम्स हैं, कैंडी क्रश या ऐसे ही बेहतरीन जो गेम्स हैं, आपकी जो Pruductivity और आपके जो स्किल्स हैं, आप गेम खेलते जाओगे आपके लाइफ स्किल्स इतने बढ़ जाएंगे, आप बिलीव नहीं करोगे। इसके अलावा काफ़ी सारे मैसेजिंग ऐप्स हैं, जैसे कि व्हाट्सएप है, आप गुड मॉर्निंग भेज सकते हो सबको। फेसबुक मैसेंजर है, फेसबुक पे आप पोस्ट कर दीजिए, उसके कमेंट और लाइक पढ़ने में आपका थोड़ा समय बीत जाएगा। इंस्टाग्राम में भी आप पोस्ट डाल सकते हो। आपको सावधान रहनी है कि आप मोबाइल में ना कुछ चीज़ें होती हैं जिससे सावधान रहना है, मतलब इससे Pruductivity बहुत कम हो जाती है आपकी। जैसे कि एक तो है आपका कैलेंडर, उसमें आप अगर गलती से आपका जो दिन का शेड्यूल है या फिर किस दिन क्या करना है, ये सारी चीज़ें आप वीकली प्लान कर दोगे या ईयर को प्लान कर दोगे तो क्या हो जाएगा कि आपको बहुत टाइम मिलेगा, लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी। साथ ही मोबाइल में अलार्म भी होता है, तो अलार्म आप ना चार पांच बार अलार्म सेट कर दोगे सुबह उठने के लिए, वर्कआउट के लिए या काम पे जाने के लिए, क्या जो आपकी जो भी डेली रूटीन है तो उसके हिसाब से आप पाँच से छः अगर टाइम टेबल सेट कर लोगे तो क्या हो जाएगा कि आपकी लाइफ बहुत मैकेनिकल हो जाएगी। तो ऐसे नहीं करना है। हो सकता है आपको इतना वक्त मिले कि आप बहुत नई नई चीज़ें करने लगो। डेली रूटीन से याद आया कि आपको ना एक पर्टिकुलर डेली रूटीन या डेली टाइम टेबल नहीं फॉलो करना चाहिए। सुबह उठने का टाइम, रात को सोने का टाइम, या फिर हमारी जो भी काम के टाइम है या वर्कआउट का टाइम है या हम दिन में जो भी करते हैं उसका कोई टाइम टेबल नहीं होना चाहिए, इससे मज़ा नहीं आएगा। एक और बेकार की चीज़ मैंने देखी है, डायरी होती है। अगर हम लोग कुछ भी दिन में करते हैं या फिर दिन में कितना खर्चा किया या दिन में कितने हमने पैसे कमाए और आज दिन में क्या किया, कल क्या करना है, आज इस वीक में क्या करना है, तीन महीने छोड़ के अगर कुछ करना है तो तीन महीने के पेज निकाल के वहाँ पे हम लोग लिख भी सकते हैं। लेकिन इन सब का क्या ही यूज़ है। किसी ने कहा कि छोटी सी एक डायरी अपने जेब में रख लो कि टू डू लिस्ट उसमें लिखना है या कुछ नोट करना है, आइडियाज़ नोट करने हैं। मैंने कहा दिमाग है ना, सब कुछ याद रहता है, हमारा दिमाग तो सुपर कंप्यूटर है।
मल्टीटास्किंग, लाइफ की छोटी छोटी चीज़ें याद करनी है, सब्जी लाना है, बिल भरना है, ये सारी चीज़ें हम लोग अगर डायरी में रखेंगे, कैलेंडर में डालेंगे, रिमाइंडर रखेंगे तो Pruductivity बढ़ेगी कैसे? छोटी छोटी बेकार की बातों पर दिमाग में प्रेशर डालना है ताकि क्रिएटिव आइडियाज़ आए। ये सब तो ठीक था, मुझे किसी ने कहा कि पोमोडोरो टेक्निक। अब पोमोडोरो टेक्निक क्या है? 25 मिनट ज़बरदस्त काम करो और 5 मिनट रेस्ट करो, 25 मिनट ज़बरदस्त काम करो, 5 मिनट रेस्ट करो। ये भी कोई तरीका होता है? दिन को प्लान करो, वीक को प्लान करो, वीकेंड का प्लान करो, महीना का प्लान करो, ईयर का प्लान करो, ये भी कोई ज़िंदगी है? आप अगर काम पे जा रहे हो तो काम पे वक्त पे नहीं जाना है, क्योंकि इस पे इससे ना आपकी स्टाफ होती है या फिर आपके सीनियर्स होते हैं, जूनियर्स होते हैं, इन पे बुरा असर पड़ता है कि आप सही टाइम पे आ रहे हो। आपके कस्टमर्स या क्लाइंट्स को पता चल जाएगा कि आप कौन सी टाइम पे आ रहे हो। काम पे भी है ना थोड़ी थोड़ी रील्स देख लेना, क्योंकि उससे ना फोकस बना रहता है। बीच बीच में गेम्स खेल लेना, व्हाट्सएप यूज़ कर लेना, और ये सब चीज़ें करने के बाद ना आपकी थकान नहीं आती, मेंटली आप थक नहीं जाते हो। आपको पूरे दिन में बहुत क्रिएटिव आइडियाज़ आएंगे कि लाइफ में क्या क्या करना है। अगर लाइफ में ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड हो जाओगे तो आएगी मेंटल पीस, ज़्यादा फोकस और वर्क सेटिस्फैक्शन। क्या करना है इन चीज़ों का? अचार डालना है, सब मोह माया है। और रात को ओटीटी प्लेटफॉर्म है, टीवी है, दोस्तों के साथ घूमना है, लेकिन घर लेट आना। रात को ना गलती से भी मोबाइल साइलेंट या बंद मत करना। और रात को बिल्कुल आप ना टाइम पे मत सोना। हमारे पास 84,600 मिनट्स हैं तो सोना किस लिए है? ब्रेन को रेस्ट की थोड़ी ज़रूरत है। अब ज़्यादा बातें करने में कोई मतलब नहीं है, समझदार तो आप हो ही। चैनल को सब्सक्राइब करने की कोई ज़रूरत नहीं है वैसे। और राज की बात यह है कि लाइक, शेयर और कमेंट मत करना, क्योंकि आप लाइक शेयर कमेंट करोगे तो दूसरों को भी ये बात पता चल जाएगी। ये बात हमारे बीच में रहने दीजिए। ये बातें सुन के लोग प्रोडक्टिव अगर बन गए तो हमारा क्या होगा? कमेंट करोगे तो वीकली गिव अवे जो मिल सकता है, इसीलिए कमेंट मत करना। लाइफ में हंसना बहुत ज़रूरी है। किसी को अगर कुछ समझाना है तो कभी-कभी सीधे रास्ते काम नहीं करते। इस वीडियो का क्या करना है तुम खुद ही डिसाइड करो। बाय बाय, मिलते हैं कल शाम 5 बजे।